Hello good evening all of you, स्वागत है आप सभी लोगों का फोकस Concepts में। देखो पीजीटी 2021 में आज हम जिस पेपर के मैथ्स के सॉल्यूशंस करने जा रहे हैं, ये पेपर रहेगा PGT SANSKRIT MALE। बाकी 16 जुलाई की ये शिफ्ट है, क्या टाइमिंग थी वो नज़र नहीं आ रहा इस आंसर की में। बाकी ये कंप्लीट पीडीएफ है, आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है, तो आप इसको डाउनलोड करके भाई फर्स्ट पार्ट ज़रूर एनालाइज करना, इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी कौन से देखो मैथ्स के 20 क्वेश्चन है, एक एक करके मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ, बड़े ध्यान से आपको समझना है। यहाँ से देखो मैथ्स स्टार्ट हो रहा है। पहला क्वेश्चन है, कहता है कि भाई समान ब्याज दर का उपयोग करके 8.33 वर्षों में साधारण ब्याज के तहत 100 रुपये स्वयं का 4 गुना के बराबर हो जाते हैं। देखो एक छोटी सी बात जो समझ आ रही है यहाँ, वो ये आ रही है कि प्रिंसिपल जो है वो 100 इन्होंने बता रखा है और 4 गुना हो जाता है, हो जाने का मतलब अमाउंट होता है, तो आप बोलोगे अमाउंट 400 हो गया। और इन दोनों के बीच का अंतर आपको अच्छे से पता है, ब्याज होता है, तो आप बोलोगे 300 रुपये ब्याज मिले हैं। अब ये 300 रुपये जो ब्याज मिल रहे हैं ना आपको, देखो इतने वर्षों में मिल रहे हैं, कहने का मतलब है 8 वर्ष तो पूरे, लेकिन जो पॉइंट तैंतीस है आप उसको 1/3 लिख लो, तो आप इसको बोलोगे कि 25/3 वर्षों का ब्याज हमें दे रखा है 300 रुपये। अब जैसे मैं आपसे पूछूं कि बताओ एक साल का ब्याज क्या होगा, तो देखो 300 तो उधर है ही और 25/3 इधर आएगा तो पलट जाएगा, 3/25 हो जाएगा। और जब 25 300 को काट रहा है 12 बारी में तो 12 तीन छत्तीस, तो एक साल या फिर प्रति वर्ष जो हमें ब्याज मिल रहा है वो 36 रुपये है। और सबसे अच्छी बात यह है कि देखो प्रिंसिपल 100 रुपये है और परसेंट का मतलब भी 100 पर ही होते हैं, तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट ना 36% मिल रही है। अब कहता है 4 वर्षों के लिए साधारण ब्याज के तहत 3000 रुपये पे हमें ब्याज है, तो 3000 रुपये पे आप 36% की दर से बस 4 साल का ब्याज निकाल दो। तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे, देखो 36 गुना 4 144 होता है, 3 से मल्टीप्लाई करोगे 432 होता है और एक ज़ीरो और भी है, तो 4320 रुपये का हमें मिलेगा ब्याज। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 देखो बहुत आसान है, कहता है किसी उत्पाद के मूल्य में पहले तो भाई 10% की वृद्धि होती है और फिर 10% की गिरावट होती है, तो बताना है कि जो इसका वास्तविक मूल्य था उसमें कितने प्रतिशत का परिवर्तन आया। तो वैसे तो देखो ढेर सारे मेथड है इसको कैलकुलेट करने के, आप चाहो तो 100 मान के कर सकते हो, वरना एक मेथड आपको पता है x plus y plus x y by hundred, ये सक्सेसिव का होता है, जब दो चेंजेस होते हैं तो नेट चेंज ये बताता है फार्मूला। हालांकि आपने ज़रूर पढ़ा होगा कि यही फार्मूला ना छोटा हो जाता है और वो इतना रह जाता है।
X square by hundred percent का गिरावट। कब होता है ऐसा? जब उतने ही परसेंट से वृद्धि हो जितने परसेंट से गिरावट हो, और वही एग्जैक्टली यहाँ हो रहा है। तो आप सिंपली इसको लगाओ कि देखो गिरावट तो होनी तय है, और वो कितने परसेंट की होगी? एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड की। एक्स का मतलब दस है, दस का मतलब दस का स्क्वायर का मतलब सौ, और सौ बटे सौ होता है एक। तो आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा एक परसेंट गिरावट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, देखो टाइम एंड वर्क से है, कहता है कि ए एक कार्य को अकेले बीस दिनों में कर सकते हैं, जबकि बी उसी कार्य को तीस दिनों में कर सकते हैं। कहते हैं कि भाई ए और बी ने एक साथ कार्य को पूरा करने के लिए काम किया, मतलब दोनों ने शुरू से लेके अंत तक काम किया, तो बी ने जो भी काम किया है ना वो कितना प्रतिशत है ये आपको बताना है। अब देखो एक तो मैं आपको पूरा करके दिखा देता हूँ, जैसे कि आपको पता है एलसीएम लेना होता है जिससे टोटल वर्क बन जाए, साठ होगा एलसीएम। के बाद इनकी कार्य क्षमताएं बनेगी तीन और दो। अब दोनों ने मिलकर काम किया है तो आप समझ रहे हो पाँच की क्षमता से काम हुआ होगा, तो बारह दिनों में जाकर कहीं यह काम खत्म हुआ होगा। तो इसका मतलब है कि ए ने तीन की क्षमता से बारह दिन काम किया और बी ने दो की क्षमता से बारह दिन काम किया, तो टोटल साठ काम में से ए ने किया है छत्तीस, बी ने किया है चौबीस। तो बस चौबीस काम का हमें प्रतिशत निकालना है आउट ऑफ साठ में से, और परसेंट के लिए हंड्रेड। जब इसको आप कैलकुलेट करोगे तो आपको यहाँ से मिलेगा फोर्टी परसेंट। बाकी देखो इतना करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी इस क्वेश्चन में। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है ए इस काम को बीस दिनों में कर सकता है और बी उसी काम को तीस दिनों में। तो मतलब जिस रेशियो में ये टाइम लेते हैं ना, आप समझते हो उल्टा रेशियो अगर आप बना देते हो तो वो क्षमता का रेशियो आ जाता है, यानी तीन और दो। तो आप बिल्कुल कह सकते हो कि भाई शुरू से लेके अंत तक अगर इन्होंने बराबर बराबर मतलब दिनों के लिए काम किया है तो इन्होंने टोटल काम भी ना इसी रेशियो में किया होगा। और देखो यहाँ पर आपको नज़र भी आ रहा है बारह से बारह अगर मैं काट दूँ तो तीन और दो ही आ रहे हैं। तो आप यहाँ से भी कर सकते थे कि टोटल जो बी ने किया है वो दो काम किया है आउट ऑफ कितने में से, तीन और दो पाँच में से, और परसेंट के लिए हंड्रेड, बाकी कैलकुलेट करने पर चालीस मिल जाता है आपको। खैर इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ में चलते हैं। देखो यहाँ आपको बता रखा है चार सौ रुपये की कोई वस्तु है और दो क्रमिक छूट पर यानी सक्सेसिव डिस्काउंट्स पर उसको बेचा जा रहा है। एक डिस्काउंट पंद्रह परसेंट है, दूसरा दस परसेंट है, तो आपको बताना है नेट डिस्काउंट कितने रुपए का है लगभग। अब सबसे पहले देखो एक फार्मूला x प्लस वाई थोड़ा सा चेंज हो जाता है, minus X Y by hundred. आप इस फार्मूले का यूज़ करते हुए पता लगा सकते हो कि भाई दो दो जो डिस्काउंट है ना सक्सेसिव, वो अकेले कितने परसेंट डिस्काउंट के बराबर है। तो सबसे पहले वही काम करते हैं। देखो जैसे कि पहला डिस्काउंट पंद्रह था तो आप x को पंद्रह ले लो और y को दस ले लो। अच्छा माइनस मल्टीप्लाई जब आप करोगे तो डेढ़ सौ बन रहा है बटे सौ, तो देखो पंद्रह और दस होता है पच्चीस, और डेढ़ सौ बटे सौ आप समझ रहे हो डेढ़ होता है, और पच्चीस में से आप डेढ़ घटाओगे तो बोलोगे कि नेट डिस्काउंट जो मिला है यहाँ पर वो तेईस पॉइंट पाँच परसेंट का मिला है। अगर हमसे परसेंट में पूछा होता तो तेईस पॉइंट पाँच परसेंट आंसर हो जाता, बट हमें देखो रुपए में वैल्यू निकालनी है तो आप तीन सौ का ही इतना परसेंट निकाल दो बस, तेईस पॉइंट पाँच परसेंट। बाकी आप समझ पा रहे हो, देखो जब आप तेईस पॉइंट पाँच परसेंट निकालोगे तो ये सत्तर पॉइंट पाँच जाएगा, और लगभग हमसे पूछा जा रहा है तो आप सत्तर रुपये कह सकते हो, सत्तर इसका आंसर है। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फाइव आपको नजर आ रहा है, कहता है कि वो सबसे छोटी संख्या बताओ जिसे पाँच से कम करने पर संख्या आठ, ग्यारह और चौबीस से पूर्णतया विभाजित है। अब देखो यहाँ कोई नंबर है, लिख लेते हैं नंबर, उसमें से आपको क्या करना है, पाँच घटाना है और तब जाकर एक नंबर तैयार हो रहा है जो इन सबसे डिवाइड हो सके, और इन तीनों से सबसे छोटा नंबर जो डिवाइड हो सकता है वो इनका एलसीएम होगा। सिंपली आपको इन तीनों नंबर्स का एलसीएम लेना है, बल्कि आप कहो कि सिर्फ और ग्यारह और चौबीस का ही एलसीएम लेना है। आप समझ रहे हो, चौबीस जो है ना वो आठ को कवर कर देगा, चौबीस के हर टेबल में जो भी नंबर बनेगा वो आठ के टेबल में भी आएगा, तो हम ग्यारह और चौबीस का सिर्फ एलसीएम लें। अच्छा ये दोनों नंबर्स भी देखो को प्राइम है, सहभाज्य है, तो ऐसे नंबर्स का एलसीएम लेने का मतलब है इन्हीं को मल्टीप्लाई करना। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको टू सिक्सटी फोर मिलेगा। बाकी नंबर आपको निकालना है तो आप समझ रहे हो माइनस फाइव उधर जाकर प्लस हो जाएगा, तो नंबर आपको मिलेगा two six nine. Two six nine इस क्वेश्चन का रहेगा आंसर। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको नजर आ रहा है, मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, समझते हैं इसको। देखो कहते हैं कि भाई एक वर्गाकार बॉक्स प्लास्टिक के तार से बना है। देखो एक यहाँ पर बॉक्स है, वर्गाकार आप समझ रहे हो जिसकी चारों साइड्स बराबर होती है, इस तरीके का कोई बॉक्स है और ये चारों जो है ना कॉर्नर्स, ये आप मान लो कि प्लास्टिक की वायर से तार है। कहता है कि बॉक्स का परिमाप 616 सेंटीमीटर है। परिमाप का मतलब आप समझते हो, पेरीमीटर का मतलब चारों साइड्स का सम, जितनी भी साइड्स होती है किसी भी फिगर में बस आपको उनको जोड़ना है, परिमाप आ जाता है। तो यहाँ पर चारों साइड्स का मतलब क्योंकि तार से था तो इसका मतलब तार की कुल लंबाई 616 सेंटीमीटर हुई। अब कहता है तार को खोला जाता है, आप देखो यहाँ से कट लगा दो तो ये तार आपको इस तरीके से मिल जाएगा। और इस तार की लंबाई जैसे कि मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ 616 सेंटीमीटर है। अब आपको क्या करना है, इसी तार को ना देखो लपेटना है एक बेलन पे, और बेलन पे आप कैसे लपेटोगे, इस तरीके से।
तो ऐसे आप तार लपेटोगे ना तो इसका मतलब है कि आप इसके वक्र पृष्ठीय पे तार लपेट रहे हो, मतलब आउटर आउटर पे, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है कर्व्ड सरफेस। तो कर्व्ड सरफेस एरिया हमें यहाँ निकालना होगा और आप समझ रहे हो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है टू पाई आर एच, यानी कि दो इंटू में पाई का मतलब बाईस बटे सात, और आर देखो हमें सिलेंडर का दे रखा है दो सेंटीमीटर, और हाइट हमें सिलेंडर की निकालनी है, तो आप हाइट को एच लिखा रहने दो। अब सवाल ये है कि भाई क्योंकि ये तो एरिया है, मतलब जिस पार्ट पे हमने तार लपेटा है ये तो एक कर्व्ड सरफेस एरिया है, तो एरिया को ना देखो एरिया के बराबर ही कर सकते हैं, और एरिया जो होगा वो टोटल तार के एरिया के बराबर होगा। बट इस सवाल में एक छोटी सी गलती क्या है कि तार की लंबाई तो आपको पता है लेकिन चौड़ाई नहीं पता। अगर आपको चौड़ाई भी पता चल जाए तो लंबाई गुना चौड़ाई से आप तार का टोटल क्षेत्रफल निकाल सकते हो और दोनों जगह बराबर कर सकते थे। तो गलती को देखो मैं थोड़ा ठीक कर रहा हूँ, और यहाँ पर हम मान लेते हैं कि ये जो वायर है ना इसकी त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर है, मतलब ये डाटा मैं खुद से आपको ठीक करके दे रहा हूँ। इस तार की जो त्रिज्या है इनको देनी चाहिए थी 0.5 सेंटीमीटर। अब ऐसा होता है कि जो भी त्रिज्या और उसको डबल करने से ही आप समझते हो कि डायमीटर आता है, और डायमीटर ही यहाँ पर चौड़ाई का काम करेगा। तो आप बोलो डायमीटर डबल होता है रेडियस का, तो वन सेंटीमीटर मान लो। अब इस तार का आप एरिया निकाल सकते हो, जैसे कि इसकी लंबाई 616 है और चौड़ाई का मतलब डायमीटर से वो वन हो गया, और सिंपली आप यहाँ से कैलकुलेट करते हुए हाइट निकाल सकते हो। कैलकुलेट करते हुए देखो दो गुना दो चार होता है, और चार से नंबर एक सौ चौवन बारी कटता है, फिर बाकी बाईस ने इसको सात बारी काटा, तो एच बराबर आप समझ रहे हो सात इंटू सात यानी कि फोर्टी नाइन। तो सिलेंडर की जो हाइट रहेगी वो फोर्टी नाइन सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सेवन जैसे कि आपको नजर आ रहा है, बहुत ही अच्छा सवाल है, बहुत कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। कहता है कि भाई चक्रवृद्धि ब्याज के तहत एक राशि कितने वर्षों में स्वयं का चार गुना हो जाएगी, जबकि ब्याज की दर प्रतिवर्ष छः परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि है। मतलब ये बहुत अच्छा क्वेश्चन इसलिए हो जाता है देखो, क्योंकि चक्रवृद्धि आप समझ रहे हो कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं ना, तीन साल तक तो कंफर्टेबल रहते हैं हम, बट तीन के बाद दिक्कतें होनी शुरू हो जाती है। और यहाँ तो देखो आप जैसे कि आंसर देख पा रहे हो चौबीस वर्ष, तो मतलब एक तरीके से नामुमकिन सा होता है। सिर्फ वही बच्चा इस सवाल को कर सकता है जिसका थोड़ा सा मतलब कैलकुलेशन बहुत अच्छी हो। मैं आपको देखो समझाने की कोशिश करता हूँ, आप समझना। जैसे कि ये कह रहे हैं कि भाई चार गुना हो जाना चाहिए, तो अगर देखो कोई भी पैसा है, आप उसको सौ मान लो, बल्कि मैं तो कह रहा हूँ सौ परसेंट प्रिंसिपल होता है, आप सौ परसेंट ही कह लो। और चार गुना हो जाने का मतलब है कि अमाउंट चार सौ परसेंट हो जाना चाहिए। और इन दोनों के बीच का जो अंतर है तीन सौ परसेंट, तो इतना हमें मिलना चाहिए कुल मिलाकर चक्रवृद्धि ब्याज। उम्मीद है ये बात आप समझ पा रहे होंगे, सिंपल सी है। अब बात करते हैं कि भाई हर वर्ष कितना मिलता है, तो हर वर्ष हमें छः परसेंट के हिसाब से मिलते हैं, जबकि ये सी आई है, पहले साल तो छः रहेगा, लेकिन दूसरे साल छः और पहले साल के छः के मतलब छः पर भी छः परसेंट ब्याज मिलेगा। तो एक बारी देखो मैं आपको समझाता हूँ, मैंने अपनी वीडियोस में कई बारी जब भी सी आई का क्वेश्चन आया ना, इस फॉर्मूले का यूज़ किया है, x plus y plus x y by hundred. इससे क्या होता है कि आप दो साल का ना इकट्ठा कंबाइंड रेट बना सकते हो, मतलब कंबाइंड रेट ऑफ इंटरेस्ट। कैसे कि पहले साल देखो हमें छः परसेंट ब्याज मिल रहे हैं, दूसरे साल छः मिलेगा, लेकिन दूसरे साल सिर्फ छः नहीं मिलेगा, इस छः का भी छः मिलेगा। तो ऐसे देखो ये फॉर्मूला तैयार होता है, और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको नज़र आ रहा होगा बारह पॉइंट छत्तीस परसेंट बन रहे हैं। तो मैं इतनी बातें देखो हटा देता हूँ, और यहाँ से हमने अभी तक इतना समझा है कि दो साल का जो कंबाइंड रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बारह पॉइंट छत्तीस परसेंट है। अब देखो समझते हैं, जैसे कि हमें ब्याज चाहिए तीन सौ परसेंट, और अभी सिर्फ हमने दो साल तक ही कैलकुलेट किया है, और इन दो वर्षों में जो हमें परसेंट में ब्याज मिला है वो बारह पॉइंट छत्तीस है। अब मैं क्या करता हूँ, देखो सीधा चार साल का कंबाइंड करता हूँ। तो चार साल के लिए आपको क्या करना है कि जैसे कि पहले दो वर्षों का भाई बारह पॉइंट छत्तीस है, वैसे ही अगले दो वर्षों का भी बारह पॉइंट छत्तीस होगा। बस काम इतना सा है कि इनको कंबाइंड करना है एक्स प्लस वाई वाले मेथड से। तो करते हैं देखो एक्स प्लस वाई जैसे कि आप समझ पा रहे हो बारह पॉइंट छत्तीस प्लस बारह पॉइंट छत्तीस, तो ये आपको बना देगा चौबीस पॉइंट बहत्तर। अब इसके साथ साथ एक्स वाई वाला पार्ट भी है, तो एक्स वाई वाला जो पार्ट है वो मल्टीप्लाई कराता है। आप इसको बारह मानते हुए मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ चवालीस आते हैं, और एक सौ चवालीस बटे सौ का मतलब आप समझ रहे हो एक पॉइंट चवालीस होता है। बाकी इसको रफली देखो कैलकुलेट अगर हम करें तो मैं इसको छब्बीस परसेंट लिख देता हूँ। अब फिर अगर मैं आठ साल का आपसे कहूँ कि चलो आठ साल का बताओ कंबाइंड करके लगभग कितना होगा, तो आप बोलोगे जैसे पहले चार साल का छब्बीस है वैसे ही अगले चार साल का भी छब्बीस है, तो बस एक्स प्लस वाई से इसको कंबाइंड और कर लेते आठ साल का आ जाएगा। तो छब्बीस और छब्बीस भाई समझ रहे हो आप बावन होते हैं, और छब्बीस गुना छब्बीस पाँच सौ सॉरी छः सौ छिहत्तर बटे सौ यानी कि सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स। तो मैं इसको मोटा मोटा क्या करता हूँ कि साठ परसेंट लिख लेता हूँ।
और फिर से मैं आपसे कहूँ कि चलो अब सोलह साल में बताओ, तो थोड़ा सा देखो स्पीड आ जानी चाहिए। सोलह साल का मतलब है कि हमें साठ और साठ को कंबाइंड करना है, साठ और साठ एक सौ बीस और साठ गुना साठ तीस सौ बटे सौ यानी कि छत्तीस, तो आप बोलोगे एक सौ छप्पन। मैं इसको मोटा मोटा डेढ़ सौ ले लेता हूँ। अब देखो आप समझ रहे हो कि भाई अगर मैं फिर से आपसे कहूँ कि बत्तीस साल का करो तो बत्तीस साल का देखो तीन सौ से काफ़ी ऊपर चला जाएगा और हमें तीन सौ तक ही जाना है। तो आप थोड़ा कम करके चल लो। जैसे कि आप देख रहे हो सोलह साल से तो सारे ऑप्शन बड़े बड़े हैं और सोलह में मैं क्या करता हूँ कि आठ वाला एक बारी करके देखता हूँ। देखो इतना आइडिया आपको लग जाना चाहिए कि यहाँ चौबीस में बात बन सकती है। अब इन दोनों को कंबाइंड करना आपको आता है। सबसे पहले आप इन दोनों को जोड़ोगे, एक्स प्लस वाई दो सौ दस हो गया, और उसके बाद आप क्या करोगे एक्स वाई बटे हंड्रेड। एक्स वाई का मतलब दोनों को मल्टीप्लाई करने का मतलब है पंद्रह गुना छः नब्बे और दो जीरो तो नीचे कटी जाएगी सौ से, यानी नब्बे। तो तीन सौ परसेंट के करीब जाकर आया चौबीस वर्षों में। तो सवाल का जो आंसर है वो चौबीस वर्ष है। बाकी मुझे समझाने में टाइम लगा है, अगर आप चाहो और आपके पेपर में ऐसा क्वेश्चन आए तो आप बिल्कुल कर सकते हो। देखो इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर एट है और कहता है कि यहाँ पर तीन नंबर्स है भाई, ए बी और सी। बाकी तीनों नंबर्स जो है ना देखो वो एक तो प्राकृतिक संख्या है मतलब नेचुरल नंबर्स, और ये जीएम है मतलब जीएम में है। जीएम का मतलब होता है ज्योमेट्रिक मीन, गुणोत्तर माध्य। क्या होता है इसमें कि जो रेशियो बनता है पहले दो नंबर्स का, उसी तरीके से रेशियो बनता है अगले दो नंबर्स का। तो मतलब यहाँ पर ना कॉमन रेशियो होता है। अच्छा, जैसे कि ए रेशियो बी बराबर होगा बी रेशियो सी के, तो आप कह सकते हो कि भाई बी स्क्वायर बराबर ए सी होगा, मतलब ए सी जो होगा वो बी स्क्वायर के बराबर होगा। इसके अलावा देखो आपको बता रखा है कि जो बी है ना वो चार है और चार का स्क्वायर सोलह होता है। तो यहाँ पर ए और सी ऐसे दो नंबर्स है जिनको मल्टीप्लाई करने पर सोलह आना चाहिए। अब देखो ये तीन नंबर्स है बी और सी, जबकि बी को बी आपको पता है चार है। अब आप क्या करो कि ए और सी को ना कुछ इस तरीके से ब्रेक करो कि जब हम उनको यहाँ लिखे तो रेशियो बिल्कुल बने रहना चाहिए जो ए का चार के साथ है या फिर चार का सी के साथ है। तो आप इसको ब्रेक करो दो गुना आठ में, और ए की जगह आप दो लो, बी चार है ही, और सी की जगह आप समझ रहे हो आठ लेना होगा। तो ऐसे क्या होगा देखो हमें इनके बीच जैसे वन रेशियो टू मिल रहे हैं ना, वैसे ही इनके बीच भी वन रेशियो टू मिलेगा, और यही जीएम में होते हैं। तो वैल्यूज़ देखो आपको इस तरीके से मिलने पर क्या करना है, ए और सी का ना योग करना है। तो दो और आठ आप समझ रहे हो, सवाल का आंसर रहेगा दस।
इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर नाइन जैसे कि आपको नजर आ रहा है, कहता है कि हाथ दस्ताने के एक भारतीय आयातक ने दो रुपये प्रति दस्ताने जोड़ी पर सौ दस्ताने जोड़ी आयात की और इसे लंदन में एक खरीदार को तीन पाउंड प्रति दस्ताना जोड़ी में बेचने का निर्णय किया। लैंग्वेज देखो बहुत बढ़िया है, मैं आपको थोड़ा सा सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूँ। इसका मतलब क्या है कि इसने ना इम्पोर्ट किया है कुछ सामान बाहर से और वो दो रुपये प्रति डॉलर की दर से इसको एक जोड़ी दस्ताने पड़ते हैं और हम एक पे काम कर सकते हैं। मैं मान लेता हूँ, देखो इसने सौ नहीं एक जोड़ी मंगवाया है और दो रुपये प्रति, मतलब दो रुपये नहीं सॉरी दो डॉलर प्रति दस्ताने की दर से। देखो यहाँ से आपको नज़र आ रहा है कि पचास रुपये वैल्यू है एक डॉलर की और यहाँ दो डॉलर है, तो इसका मतलब इसने जो ये सामान खुद खरीदा है ना सौ रुपये में ख़रीदा है, मतलब एक जोड़ी जो दस्ताना खरीदा है वो सौ रुपये में ख़रीदा है। अब इसने जो आगे बेचना था वो तीन पाउंड के हिसाब से बेचना है, जबकि एक पाउंड साठ रुपये का है। तो आप बोलोगे साठ गुना तीन, एक सौ अस्सी रुपये में इसको एक जोड़ी दस्ताने बेचने हैं। अब आगे कहता है कि अपने लाभ प्रतिशत में ना इसको साठ परसेंट की वृद्धि करनी है। अभी देखो आपके सामने है, इसको लाभ अस्सी परसेंट का हो रहा है, लेकिन ये साठ परसेंट और चाहता है, यानी एक सौ चालीस परसेंट चाहता है। तो अगर एक सौ चालीस ये कमाना चाहते हैं तो इसको दो सौ चालीस रुपये में यानी बेचना चाहिए। अब तो अब एक सौ अस्सी को आप भूल जाओ, अब इसे ये दस्ताना एक जोड़ी दो सौ चालीस रुपये में बेचना चाहिए और हमसे पूछा जा रहा है ये पाउंड कितना है। तो देखो जैसे कि साठ रुपये एक पाउंड बनाते हैं तो दो सौ चालीस रुपये में तो चार पाउंड होंगे, तो चार पाउंड इसका आंसर है। मतलब बहुत आसान क्वेश्चन था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेंथ है, देखो ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। कहता है कि भाई लेन देन पर लाभ प्रतिशत दस परसेंट है और लागत मूल्य अस्सी रुपये है, तो विक्रय मूल्य क्या होगा। कहने का मतलब है कि कॉस्ट प्राइस यहाँ पर अस्सी रुपये आपको दे रखा है और दस परसेंट कमाना है, अस्सी का दस परसेंट आप समझ रहे हो आठ रुपये होते हैं, तो फिर इसका बिक्री मूल्य, इसको बेचना कितने में चाहिए, अट्ठासी। मतलब बहुत सिंपल है। क्वेश्चन नंबर इलेवन मेंसुरेशन का है, फिर से कहता है एक शंकु की त्रिज्या। देखो यहाँ एक शंकु मैं बना देता हूँ और एक बारी पूरा कॉन्सेप्ट फटाफट से समझ लेते हैं। ये होती है शंकु की हाइट, ये रेडियस होता है, लिख देते हैं यहाँ पर हाइट, ये रेडियस है और इसको बोलते हैं स्लैंट हाइट, तिर्यक ऊंचाई, और ये एंगल बनता है 90 डिग्री का। तो मैं इस एंगल को देखो अलग से बना देता हूँ, ये 90 डिग्री है। रेडियस देखो आपको बता रखी है सिक्स, यहाँ सिक्स लिख लेते हैं। उसके अलावा आपको ऊंचाई बता रखी है कि भाई इसके व्यास के आधे से दो सेंटीमीटर अधिक है। व्यास का मतलब होता है त्रिज्या का दुगना, डायमीटर रेडियस का डबल होता है, यानी बारह, और बारह का आधा छः है, तो त्रिज्या ही होगी यहाँ तक तो बस उससे दो सेंटीमीटर अधिक है, यानी कि हाइट जो होगी ना वो होगी। और स्लैंट हाइट आपसे पूछी जा रही है। तो या तो आप फॉर्मूले से कह लो, वरना पाइथागोरस थ्योरम आपने पढ़ रखी होती है कि ये साइड सबसे बड़ी है यहाँ पर, जो कि बराबर होगी अंडर रूट ऑफ आठ स्क्वायर प्लस छः स्क्वायर के। तो यहाँ से आप कैलकुलेट करोगे सौ बन जाएगा, जिसका अंडर रूट होता है दस, तो दस सेंटीमीटर होगा इस सवाल का आंसर। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में एक टेबल आपको दिखा रखी है और A B C D E यहाँ पर जो भी है मतलब कंपनी हो सकती है, और आपको बता रखा है किस वर्ष में मतलब इनकी वैल्यू कितनी है उत्पाद की। कहता है कि कितने वर्षों में ऐसा हुआ है कि सी और डी का जो योग है वो ए और बी से अधिक भी हो और ई के दुगने से, मतलब ई के आ, क्या कहते हैं कम से कम आधे से अधिक उत्पादन किया हो। ई का जितना भी उत्पादन है तो उसके हाफ से ज़्यादा होना चाहिए सी और डी। मैं फिर से आपको फिर से एक बार ही समझा देता हूँ मैं। सी और डी का जो समय है वो ए और बी से ज़्यादा होना चाहिए और ई के आधे से मतलब कम से कम आधे से ज़्यादा होना चाहिए। अब सी और डी देखो यहाँ रफली देखो आप कितना बन रहे हैं, आपको वैसे ही नज़र आ रहा है साढ़े नौ सौ बन रहे हैं। तो ये इससे तो भाई अधिक होना चाहिए, जबकि आप देख पा रहे हो बिना जोड़े कि नहीं हो सकता। तो ई को देखने की तो ज़रूरत ही नहीं है। आप यहाँ देखो सी और डी जितना भी बना रहे हैं ना, क्या इनसे ज़्यादा बना रहे हैं? वो नहीं बना रहे, जबकि अधिक होना चाहिए, यहाँ भी नहीं हो रहा। उसी तरीके से यहाँ आप सी और डी को देखोगे तो यहाँ पर भी सी और डी का योग इनसे अधिक नहीं है बल्कि कम है। तो मतलब ई को तो हमें देखना ही नहीं पड़ा, और पहली स्टेटमेंट से पता चल गया कि ऐसा किसी भी वर्ष में नहीं हो रहा, तो आंसर रहेगा ज़ीरो। क्वेश्चन नंबर थ्री है देखो वर्क का, कहता है दो सेंटा और तीन बोने, बी लिख लेते हैं इसको। तो ये एक टीम है देखो जो कि काम को दस दिनों में कर सकती है, मतलब M one into D one. अब एक दूसरी टीम है जिसमें दो सेंटा है और दो बोने हैं, तो ये इस काम को भाई बारह दिनों में कर सकते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जैसे कि हमने M one into M D one को बराबर दिखाया है M two into D two, तो आप इसको देखो यहाँ पर ना छोटा करो और इनकी क्षमताएं बनाओ। जैसे कि पाँच से मैं इस पूरे को मल्टीप्लाई करूँ तो आप बोलोगे ten S plus fifteen B और इक्वल्स टू में क्या होगा twelve S plus twelve B. अब आप एस वाले नंबर्स को एक तरफ कर लो, जैसे कि दस एस को मैं वहाँ ले जाता हूँ तो घटकर टू एस हो गया, और पंद्रह बी में से देखो मैं इस बारह बी को घटाऊंगा तो तीन बी हो गया। तो कुल मिलाकर भाई यहाँ आपको जो रेशियो मिल रहा है बी और एस का, वो मिल रहा है आपको। आप समझते हो, देखो वैल्यूज़ पलट जाती है, आपको क्रॉस में लिखना होता है। तो एक बोने की क्षमता दो आ गई और एक सेंटा की जो क्षमता आ गई वो तीन आ गई। क्षमता आते ही ना हम सबसे पहले बनाए टोटल वर्क, और वो आप किसी भी टीम से बना सकते हो। जैसे मैं इस टीम से बना लेता हूँ, तो इस टीम में देखो दो तो सेंटर थे, दो सेंटर का मतलब छः काम, तीन बोने थे यानी कि छः काम, तो बारह काम ये टीम करती है एक दिन में, और ऐसे इन्होंने दस दिन काम किया है। तो आप बोलोगे टोटल वर्क इस क्वेश्चन का 120 रहेगा। और देखो यहाँ जगह है, मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ। अब 120 काम जो हमें करवाना है वो दो तो बोनों से करवाना है, दो बोनों का मतलब चार काम, और एक सेंटा, एक सेंटा का मतलब तीन काम, तो मतलब सात काम ये करेंगे एक दिन में। कितने दिन लगेंगे? थोड़ा सा लगभग में जाएगा, देखो पूछा भी लगभग में ही है, आप समझ रहे हो। सत्रह बारी में एक सौ उन्नीस होता है, तो सत्रह कुछ होगा, लगभग सत्रह दिन आप कह सकते हो कि ये काम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बहुत आसान है। देखो आपको दो अनुपात तीन बराबर दिखा रखा है चार अनुपात एक्स के, तो आप ध्यान से देखो दो और तीन जैसे रेशियो बन रहे हैं, तो यहाँ भी दो और तीन ही बनना चाहिए, और दो की वैल्यू चार है यानी कि डबल, तो तीन की वैल्यू भी डबल हो जाएगी, छः इस सवाल का होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो अच्छा क्वेश्चन है। आपको यहाँ पर ना एक पाई चार्ट दिखा रखा है और बता रखा है कि राजस्व जो है वो डेढ़ लाख रुपए है। बाकी राजस्व का ना गोलमाल आपको दिखा रखा है और बोला है कि किन दो के बीच का अंतर सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये हो सकता है। जबकि आपको जो ये डिस्ट्रीब्यूशन दिखा रखा है ना राजस्व का, ये परसेंटेज में दिखा रखा है। तो सबसे पहला काम क्या होगा कि आप सैंतीस हजार पाँच सौ को परसेंटेज में ही कन्वर्ट करो। तो जो अंतर सैंतीस हजार पाँच सौ बन रहा है ना, देखो वो है तो राजस्व का ही, यानी कि डेढ़ लाख के कंपैरिजन में आप इसका परसेंटेज निकालो। तो देखते हैं कितना मिलता है। दो से दो ज़ीरो यहाँ ख़त्म हुई, दो ज़ीरो यहाँ ख़त्म हुई, और पंद्रह से पंद्रह दूनी तीस, और बचा सात और पाँच यानी कि पच्चीस। तो बस आपको ना दो ऐसे यहाँ पर मतलब गोलमाल देखने हैं जिनके बीच का अंतर पच्चीस परसेंट हो। और देखो आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं ये पैंतीस परसेंट है और ये दस परसेंट है। तो आप बोलोगे कमीज और मोजों के बीच में है ये अंतर। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, कहते हैं कि एक कक्षा में एक छात्र को ऐसे अंक प्राप्त हुए कि वह परीक्षा में पाँच परसेंट से अनुत्तीर्ण हो गया, जबकि टॉपर ने देखो अस्सी नंबर प्राप्त किए और कहते हैं कि ये अस्सी नंबर में क्या कि दो बच्चे पास हो सकते हैं। तो अगर दो बच्चे अस्सी में पास हो रहे हैं तो इसका मतलब है एक बच्चे को पास होने के लिए चालीस नंबर चाहिए।
और इसके अलावा कहते हैं देखो कि परीक्षा सौ नंबर की है और जो ये बच्चा फेल हुआ था ना, ये पाँच परसेंट से हुआ था। तो इसका मतलब है कि चालीस नंबर चाहिए थे पास होने के लिए। इसका पाँच परसेंट आपको निकालना होगा और देखते हैं कितना आता है ये। तो ये दो नंबर आ रहे हैं, यानी कि ये दो नंबर से फेल हुआ था। तो चालीस में से इसके दो नंबर कम थे, तो यानी कि इस बच्चे के अड़तीस नंबर थे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में देखो आपको कंपैरिजन करना है। एक तो है चार की पावर एक बटे चार, दूसरा है दो की पावर एक बटे दो, तीसरा नंबर है तीन की पावर एक बटे तीन और चौथा नंबर है आपका छः की पावर एक बटे छः। तो देखो कंपेयर कैसे करना होता है कि पावर्स जो आपको नज़र आ रही है ना, आपको इन सब का एलसीएम लेना है, मतलब चार, दो, तीन और छः का एलसीएम लेना है जो कि बारह होगा। और आप सबको ना बारह से मल्टीप्लाई कर दो सभी पावर्स को। तो सभी पावर्स को बारह से मल्टीप्लाई करने पर देखते हैं कितना कितना मिलता है। आप समझ रहे हो, देखो यहाँ से आपको चार की पावर तीन मिल रही है, उसी तरीके से यहाँ आपको दो की पावर छः मिल रही है, इधर आप देखोगे तीन की पावर चार मिल रही है और इधर आपको छः की पावर दो मिल रही है। तो सबसे छोटा जैसे कि आपको नज़र आ रहा है यही होता है छत्तीस। तो बस यही सवाल का रहेगा आंसर। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर एटीन में कहता है कि 500 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है, डिस्टेंस भी देखो वो 500 ही चलेगी क्योंकि वो जो पार कर रही है ना वो एक खंबे को पार कर रही है और खंबे को पार करने में अपनी लंबाई जितना चलना होता है और 25 सेकंड इसको लगे हैं। ऊपर मैंने डिस्टेंस लिखा है, नीचे मैंने टाइम लिखा है, तो आप समझ पा रहे हो कि यहाँ से ना स्पीड आएगी और स्पीड आ रही है बीस मीटर पर सेकंड और मीटर पर सेकंड में पूछा है तो आसान था बीस। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कहता है कि वर्ष 2018 में कितने शहरों में करोड़पतियों की संख्या में वृद्धि देखी गई। देखो ये सारे आपको करोड़पति दिखा रखे हैं, ये आपको शहरों के नाम दे रखे हैं और 2017 यहाँ पर ब्लू कलर से रिप्रेजेंटेड है जबकि ऑरेंज से है 2018। तो आपको नज़र आ रहा होगा देखो एक तो यहाँ वृद्धि दी नज़र आई आपको, यहाँ कमी है, यहाँ वृद्धि है, तो मतलब दो जगह तो अभी तक वृद्धि नज़र आई। आगे देखो ये कमी है, ये भी कमी है और ये भी कमी है, तो आप बोलोगे दो ही जगह ऐसा हो रहा है बस। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, लास्ट क्वेश्चन है इस पेपर का। कहता है कि भाई दो रेलगाड़ियाँ एक दूसरे की ओर आ रही है इस तरीके से, दोनों की स्पीड आपको दे रखी है, एक की सौ है और एक की एक सौ बीस है। अब देखो ये किलोमीटर पर आवर में है, अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई दोनों रेलगाड़ियाँ एक घंटे में मिलकर कितना चलेगी, तो आप समझ रहे हो आमने सामने स्पीड सेट हो जाती है। आप बोलोगे कि एक घंटे में ये 220 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है।
अब कहते हैं कि एक घंटे में दोनों रेलगाड़ियाँ मिल गई। तो आप समझो, देखो एक घंटे में रेलगाड़ियाँ मिलने का मतलब है कि एक घंटे में इन्होंने 220 किलोमीटर चला होगा। और कहता है जब वे एक दूसरे की ओर बढ़ना शुरू करती है तो वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर थी? तो बिल्कुल ये उतनी ही दूरी पर थी जितना इन्होंने एक घंटे में मिलकर चला है, यानी कि 220। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, मतलब एक घंटे पहले दोनों 220 किलोमीटर की दूरी पर रही होगी। तो यहाँ देखो पेपर ख़त्म होता है संस्कृत का। बाकी जल्द मिलते हैं किसी अगले पेपर के साथ, जब तक आप इसको कंप्लीट करो। Thank you.